Hello students, welcome to Magnet Brain. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे से होंगे। Myself Neha Verma from Magnet Brain. So student, Magnet Brain एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां आपको किंडरगार्टन मींस केजी से क्लास ट्वेल्व तक आपको आपके पूरे सिलेबस का वीडियो मिलता है यहाँ पे, वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री, राइट? मतलब यहाँ से पढ़ने का, वीडियो देखने का आपको कोई भी पेमेंट नहीं देना पड़ता। ठीक है स्टूडेंट, तो चलिए आज की पढ़ाई शुरू करते हैं। हम कर रहे हैं कक्षा एक, क्लास वन का हिंदी। आपकी जो एनसीईआरटी के Rimjhim Book है उसका पूरा सिलेबस हम यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। ठीक है स्टूडेंट, तो हमने शुरू कर दिया है पार्ट चार, पार्ट तीन तक हम बिल्कुल कंप्लीट कर चुके हैं, आपका सारा अभ्यास कर लिया है। ठीक है, पार्ट चार की हमने कविता पढ़ ली थी, याद है? दौड़ी दौड़ी आई पकौड़ी, यस याद आया? यस स्टूडेंट, तो उस कविता के आगे का अभ्यास आज हम करेंगे। ठीक है स्टूडेंट, pakodi क्या है? खाने की चीज है, हम सबको बहुत पसंद है, मुझको पसंद है, आपको पसंद है। गरम गरम पकौड़ियां तो किसको पसंद नहीं है, है ना? चलो आगे बढ़ते हैं। यस, तो यहाँ पे जो आपकी किताब में अभ्यास दिया गया है वो बहुत इजी है, बहुत सिंपल है। आपको क्या करना है, क्या भाता है क्या नहीं भाता। भाता माने पसंद आना, मन को भाना, पसंद आना। हम कहते हैं ना कि आइसक्रीम तो मेरी फेवरेट है, है ना, इसका मतलब आइसक्रीम मेरे मन को बहुत भाती है। फिर हम बोलेंगे लौकी करेला तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, मतलब वो मेरे मन को नहीं भाता। ठीक है, तो क्या भाता है माने क्या चीज हमें पसंद है और क्या चीज हमें पसंद नहीं है, ये हमें यहाँ पे करना है। तो यहाँ पे स्टूडेंट आपकी बुक में ऐसा एक टेबल दिया गया है और चीजें, यहाँ पे चीजें माने खाने की चीजों के नाम दिए गए हैं, चित्र भी दिए गए हैं, जैसे ये जलेबी, पकौड़ी, बैंगन, चुस्की, है ना, गर्मियों में चुस्की किसे पसंद नहीं है, बर्फ का गोला, है ना। अब यहाँ पे ऊपर हेडिंग क्या दी गई है, मजे से खाएंगे, माने कौन सी खाने की चीज को आप मजे से खाएंगे वहां टिक लगाएंगे। कौन सी चीज आपको खाना पड़ती है माने मम्मा जबरदस्ती खिलाती है, और कौन सी चीज आप बिल्कुल नहीं खाएंगे वो करना है। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। हमारी पहली चीज है जलेबी, गोल गोल रसीली जलेबी। तो क्या आप वो मजे से खाएंगे कि आपको खाना पड़ेगा कि आप बिल्कुल नहीं खाएंगे? अरे भाई मजे से खाएंगे, कोई भी खाएगा। तो बस यहां पे हम क्या करेंगे, टिक लगा देंगे जलेबी के सामने, मजे से खाएंगे। ठीक है, दूसरा क्या है, पकौड़ी। पकौड़ी भी गरम गरम पकौड़ी तो भाई मजे से खाएंगे, है ना, हमें कोई खाना थोड़ी ना पड़ेगा, तो पकौड़ी भी हम मजे से खाएंगे। बैंगन, अब बैंगन तो होती है सब्जी, और मम्मा सब्जियां तो जबरदस्ती खिलाती हैं, है ना, तो क्या हम मजे से खाएंगे? कुछ बच्चे खाना पड़ेगा भाई, बिल्कुल नहीं खाएंगे तो मम्मा मार लगाएंगी, तो बैंगन तो हमें खाना पड़ेगा क्योंकि ये है सब्जी और सब्जी हमें खानी चाहिए स्टूडेंट। ठीक है, उसके बाद है चुस्की, बर्फ का गोला।
ये तो हम मजे से खाएंगे, है ना। तो जो चीजें आप मजे से खाओगे उसके सामने आप टिक लगाओगे, जो चीज आपको खानी पड़ेगी उसके आगे टिक लगाओगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। यस, अब यहां पे क्या है, पहला चित्र क्या है, करेला। <clears throat> करेला कैसा होता है भैया? है तो होता तो बहुत ही हमारे लिए, मतलब हमें खाना चाहिए, क्योंकि अगर हम करेला खाते हैं तो हमारे ब्लड को, हमारे खून को साफ करता है, है ना। करेला क्या है, सब्जी है, इट्स अ वेजिटेबल। सो करेला क्या मजे से खाओगे? कड़वा लगता है, कोई मजे से नहीं खाएगा। खाना पड़ेगा क्या? हम्म, बिल्कुल नहीं खाएंगे क्या? मैं तो बिल्कुल नहीं खाऊंगी, लेकिन मम्मा जबरदस्ती खिलाएंगी जरूर। तो करेला खाना पड़ेगा स्टूडेंट, तो खाना पड़ेगा में टिक लगा दो। नहीं, करेला खाना चाहिए, है ना, बिल्कुल नहीं खाएंगे ऐसा तो नहीं बोलना, थोड़ा सा तो खाना पड़ेगा, है ना, क्योंकि वो हमारे लिए फायदेमंद चीज है, ठीक है। घिया, घिया माने लौकी, बॉटल गार्ड, है ना, लौकी। सो स्टूडेंट, लौकी भी एक हरी सब्जी होती है और बहुत ही हमारे लिए फायदा करती है, ठीक है। टेस्ट बहुत अच्छा नहीं होता आलू के जैसा, लेकिन खाना तो पड़ेगा भाई, मजे से नहीं खाएंगे लेकिन खाना पड़ेगा, तो खाना पड़ेगा में टिक लगा दो। आलू किसे पसंद नहीं है, तो आलू तो हम मजे से खाएंगे। उसके बाद आम, रसीला रसीला आम किसे पसंद नहीं है, तो ये भी मजे से खाएंगे, है ना स्टूडेंट। तो यहाँ पे ऐसी कोई भी चीज नहीं है जो हम बिल्कुल नहीं खाएंगे। करेला हमें खाना पड़ेगा, लौकी हमें खानी पड़ेगी, बैंगन हमें खाना पड़ेगा, क्योंकि ये सब्जियां हैं। और बाकी चुस्की, आम, पकौड़ी, है ना, जलेबी, ये तो हम मजे से खाएंगे, ठीक है स्टूडेंट। तो ये एक्सरसाइज बहुत इजी है। यहाँ पे आपको सिर्फ चीजों के चित्र दिए गए हैं और आपको वहां पे अपनी पसंद के अनुसार जो चीजें आपको मजे से खाओगे वहां पे टिक करना है, जो आपको खाना पड़ेंगी वहां पे टिक करना है, और जो आप बिल्कुल नहीं खाओ खाओगे वो टिक करना है, ठीक है। बहुत ईजी है, चित्र देखो और एक्सरसाइज कंप्लीट कर लो, ठीक है। तो ये एक्सरसाइज का एक्सप्लेनेशन आपको मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट पर मिल जाएगा। क्लास वन चूज करो, ठीक है, यहाँ पे ऐसे पिक्चर्स ओपन हो जाएंगी। class 1 hindi चूज करो, हिंदी की बुक ओपन हो जाएगी, इसे क्लिक करो, सारे टॉपिक वाइज आपको चैप्टर के अकॉर्डिंग मिल जाएंगे, ठीक है। मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट पर जाना है, www.magnetbrains.com, ठीक है, नोट कर लो, www.magnetbrains.com, ठीक है, वहां क्लास में जाओ और चूज कर लो, ठीक है स्टूडेंट। तो ये सब आपको मिलता है मैग्नेट ब्रेन पर। यहाँ पर आपको स्टूडेंट किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्व तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है, ठीक है। तो बस आगे का जो अभ्यास है इस पार्ट चार pakodi का, वो हम आगे करेंगे। इतना कंप्लीट कर लो, कविता पढ़ो, उसको याद कर लो, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम नए अभ्यास के साथ। Till then bye bye, take care.